बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय, साचे दरबार की जय। गुरुमुखो, जनसाधारण में आत्मविद्या एवं भक्ति और ज्ञान का प्रचार करके जगत की दुर्दशा को सुधारना, surat sabd yog साधना से आत्मिक उन्नति करवाना, परमार्थ पथ दर्शाना, यही संत मत रूहानियत तथा भक्ति का साधन है। संत महापुरुष राग, द्वेष, ईर्ष्या, वैर विरोध से निर्लिप्त एवं समदर्शी होते हैं। वे समान भाव से वचनामृत वृष्टि द्वारा जन जन का कल्याण करते हैं। वेदों, शास्त्रों तथा ग्रंथों ने भी इस सत्यता की पुष्टि की है। जन्म जन्मांतरों से जीव काल और माया के धोखे में आया हुआ मालिक से बिछुड़कर संसार में कष्ट और चिंताओं का शिकार बना हुआ है। इस बिछुड़ी सुरती को मालिक से मिलाना तथा आत्मा का संबंध परमात्मा से जोड़ना ही संत मत का सिद्धांत और वास्तविक उद्देश्य है। यही वेदों, पुराणों व सत्शास्त्रों तथा प्राचीन संतों का ध्येय रहा है। प्रथम पातशाही श्री गुरु नानक देव जी महाराज से लेकर श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज तक दस पातशाहियों ने भी इसी सार तत्व को भक्ति का उपदेश माना है। यही भक्ति का उपदेश श्री रामचंद्र जी महाराज ने भरत जी को पुनः अयोध्या वासियों को किया है। संत महापुरुष मानवता की विह्वल पुकार सुनते हैं। जीव को परमार्थ पथ दर्शाकर ब्रह्म का साक्षात्कार करने का आदेश देते हैं। वे surat sabd yog के द्वारा ब्रह्म साक्षात्कार करने के आदर्श को स्थापित करते हैं। इन सब महापुरुषों के मौलिक सिद्धांत एक ही है। गुरुमुखों, सभी अवतारों, संत महापुरुषों ने इन्हीं सिद्धांतों को मान्यता दी है। इस दृष्टि से सभी संत महापुरुष और गुरुजनों का ध्येय एक ही है तथा वे वस्तुतः एक ही रूप है। रूप तथा नामों के भिन्न भेदों से उनके ध्येय व सिद्धांतों में कोई विषमता उत्पन्न नहीं होती। भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी महाराज ने योग के विषय में अनादिकाल से चले आ रहे इसी उपदेश को गीता में स्वयं श्रीमुख से दोहराया है। ऐ अर्जुन, जो उपदेश मैंने तुम्हें दिया है यह वस्तुतः पुरातन काल से चला आ रहा है। पहले यह अमर सत्य मैंने सूर्य के प्रति कहा था। सूर्य ने अपने पुत्र मनु को तथा मनु ने इक्ष्वाकु को दिया। इस प्रकार परंपरा से प्राप्त हुए इस योग को राज ऋषियों ने जाना, परंतु हे अर्जुन, वह योग बहुत काल से इस पृथ्वी लोक में विलुप्त हो गया था। श्री व्यासदेव जी, शुकदेव जी तथा अन्य अन्य ऋषि मुनिजन भी इसी मार्ग से गुजरे हैं। इसी प्रकार अद्वैत रूप से यह ज्ञान अमृत की पावन धारा पुरातन काल से बहती चली आ रही है और बहती रहेगी।
गुरुमुखों, इसी सिद्धांत व इसी ध्येय को लेकर पीड़ित मानवता की विवल करुण पुकार सुनकर परिस्थिति व काल के अनुसार श्री श्री 108 shriparamhans दयाल जी श्री स्वामी अद्वैतानंद जी महाराज ने अवतार धारण कर जन जन को नाम का अमृत पिलाया तथा वेदना से समस्त संसार को विमुक्त किया और इस धरती के भाग जगाए। बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय, साचे दरबार की जय। सौभाग्यशाली गुरुमुखों, आज का ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जय सच्चिदानंद जी ज़रूर लिखें। जय सच्चिदानंद जी।